आज मैं आपको बटाने वाला हूँ display over adder apps का जो setting है या क्या होता है एंड इसका मतलब क्या होता है इस setting को कैसे आप enable करेंगे अगर आपके phone में दिया गया है अगर आपके phone में नहीं दिया गया है तो कैसे आप enable करेंगे इस पर मैंने अलगते वीडियों बनाया है तो सबसे पहले बाद करेंगे डिस्पले over adder app का जो setting है इसे आप अपने phone में कैसे enable करेंगे कैसे पांड करेंगे तो simple आप अपने mobile में setting application open करेंगे setting application open करने की बाद यहाँ पर आप scroll down करेंगे तो आपके mobile में apps या app manager की नाम से एक setting डिया रहता है इस पर आप click करेंगे उसके बाद यहाँ पर display over adder app का जो यह आप सेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर यह setting आपके phone में नहीं मिलता है तो उपर जो यहाँ पर एक search का button दिया रहता है तो simple से यहाँ पर आपको search कहãyARDा है over यहाँ पर आपको search कहARDा है display over other app यह आप search करेंगे तो अगर आपके phone में दिया गया यह option तो आपको पहली नुब़ प्र मिल जाएगा एंड यहाँ पर डिस्पले ऊबर अडर आप का जो आप तो यहाँ पर डाइरेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा तो इस तरह से जो आपने मुबाइल में यह आप तो फायंड कर सकते है कुछ अबलीकेशन यहाँ रहता है कुछ न возь रहता है बाद करते हैं इस सेटिंग का मतलब क्या होता है डिस्पैय और अडर है यहाँ पर डौस्टो कुछ ऐसे American hautes जैसे एज़िसकी विकूदर हो गया इसेर हो गया जो हमारे मोभाईल का इसकी रिकोर्ट करटे आजो है कोई भी फाइल किसी दूरे मोभाईल में यौकार करने वाले अप्लिकेसण होग के असे इससेedor करने के लिकूर्ड के लिए देर कर पाएंगे हूँ आपको यह जो permission होगा दे देना चाहिए, देने के बाद यह application over करेंगे, यानि कि आपकी mobile का इसकी recording करेंगे, अगर आप एजर डिस्की recorder यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसे कई application है, अगर वह application भरोसी मन्द है, तो आप यह जो setting है enable कर सकते हैं, इस setting को enable करने से आपकी mobile में कोई भी problem नहीं होता है, तो आप यहाँ पर allow कर सकते हैं, जो भी यहाँ पर application allow करने के लिए बोल रहा है, डिस्पले over order app, आप उतने enable कर सकते हैं, तो अगर आपके phone में जो है, डिस्पले over order app का जो setting है, फीचर not available सू कर रहा है, इस पर मैंने अलग से वीडियों बनाया हुआ है, इस